हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका स्वागत है आपके अपने परिवार CAREER CRAFT पर। और आपको जैसा पता है SSC GD के लिए hindi की टॉप टेन सीरीज चल रही है, उसी में एक और नई वीडियो के साथ उपस्थित हैं और उस टॉपिक का नाम है मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ। आज मैं आपके लिए टॉप टेन मुहावरे एवं लोकोक्तियों के क्वेश्चन लेके आया हूं, जो कि SSC GD की परीक्षा में बार-बार रिपीट होते हैं। SSC GD के अलावा कोई भी और परीक्षा हो जिसमें hindi पूछी जाती है, उसके लिए भी ये बेहद कारगर है। तो आप लोग इस वीडियो को शेयर करें ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन है, लोकोक्ति का सामान्य अर्थ है। तो आपको सबसे पहले जो कोई भी टॉपिक पढ़े उसका ये अर्थ के विषय में पता होना चाहिए कि उस शब्द का अर्थ क्या है। तो लोकोक्ति का अर्थ कई बार पूछा गया है कई परीक्षाओं में, चाहे वो एसएससी कांस्टेबल की परीक्षा रही हो, चाहे वो यूपी पुलिस की परीक्षा रही हो, ठीक है। तो आपको लोकोक्ति का अर्थ बताना है। तो हम चेक करते हैं लोकोक्ति का सामान्य अर्थ है। ऑप्शन ए देखेंगे लोक की उक्ति, ऑप्शन नंबर बी लोक की बातें, ऑप्शन नंबर सी है लोगों के लेख, ऑप्शन नंबर डी अच्छी बातें। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए लोक की उक्ति। लोक की उक्ति का मतलब जो हमारे संसार में जो पुराने हमारे पूर्वज हैं उनकी जो कथन, उनकी कही हुई बातें जो चलती हैं उन्हीं को हम लोकोक्ति कहते हैं। तो इसका right answer option number A हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, अंधेर नगरी का अर्थ है। अब अंधेर नगरी का जो मुहावरा है इसका जो अर्थ है वो क्या होगा, आप देखेंगे। राज्य विहीन स्थान, यानी ऐसा स्थान जो राज्य विहीन हो, या ऑप्शन नंबर दो अन्याय की जगह, ऑप्शन नंबर सी जहाँ अंधेरा हो, या ऑप्शन नंबर डी सुनसान जगह। तो आपको मैं बताऊँ कि जो मुहावरा होता है, जो मुहावरे में जो लाइनें लिखी रहती हैं, अगर वही लाइनें अर्थ में लिखी हैं तो वो तो उसका आंसर बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अन्याय की जगह। यानी अंधेर नगरी का मतलब होता है जहाँ लोगों के साथ अन्याय, अंधेर किया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी अन्याय की जगह हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, आदर और निरादर करना यह अर्थ किस मुहावरे का है। यानी आदर और निरादर करना ये जो मुहावरा है इसका अर्थ क्या होगा, यानी इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा हमें ये बताना है, ठीक है। यानी ये किस मुहावरे का अर्थ है। तो ऑप्शन नंबर इसके देखते हैं हम पहले ऑप्शन में क्या क्या है। ऑप्शन नंबर ए है पान पन ही खिलाना, ऑप्शन नंबर बी है पान फूल सा। तो इसमें पान फूल सा, तो इसमें तो पान की जो है तुलना की गई है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी है पान पत्ते तक सीमित होना, तो इसका आंसर ये भी नहीं होगा, ठीक है। इसमें कोई सीमित रहने की बात नहीं करी गई है। ऑप्शन नंबर डी है पान फूल पर रहना, ये भी कोई तर्कसंगत बात नहीं है। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पान पन ही खिलाना। यानी इसका मतलब ये हो गया, जैसे कोई व्यक्ति अगर आपके पास आया है तो पहले तो उसको आपने पान खवा दिया, तो उससे क्या हुआ कि उसका आपने आदर कर दिया। फिर उसके बाद पनही खिलाना, पनही का मतलब होता है जूते से उसे मारना। तो ये क्या हो गया, आदर और निरादर करना, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, पान पनही खिलाना। तो इसका मतलब ये है पहले उसका पान खिला के आपने आदर कर दिया, फिर पनही यानी जूतों से उसको मारा, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर चार, आँख लगना मुहावरे का सही अर्थ है। यहाँ पे आप है और ऐड कर लेंगे, मुहावरे का सही अर्थ है। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं क्या क्या है। ऑप्शन नंबर ए है किसी के प्रति आकर्षित होना। आँख लगना का मतलब ये नहीं है किसी के प्रति आकर्षित होना, तो ये इसका आंसर नहीं हो, होगा। इशारा करना ये भी नहीं होगा इसका आंसर। ऑप्शन नंबर सी है धोखा खाना, ये भी नहीं होगा। आँख लगना का मतलब होता है नींद आ जाना, बोलते हैं ना मेरी आँख लग गई यानी नींद आ गई, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नींद आ जाना, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये थोड़ा सा बड़ा है, इसके क्या निर्देश दिए हुए हैं सबसे पहले हमें वो पढ़ना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांच है, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ दिया गया है। यानी एक मुहावरा है, इसका अर्थ दिया गया है इन चारों में से, वो आपको देखना है। तो मुहावरा है हमारा आकाश के तारे तोड़ना, आकाश के तारे तोड़ना। तो मुहावरा का हमें अर्थ देखना है, आकाश के तारे तोड़ना, इसका अर्थ क्या होगा। तो हम देखते हैं अपने ऑप्शन को। हमारा ऑप्शन नंबर ए है आसमान से तारे जोड़ने की कोशिश करना। तो आकाश से, आकाश के तारे तोड़ना और जोड़ना, ये लगभग दोनों बातें समान हैं। तो मैंने आपको बताया कि जो बातें मुहावरे या लोकोक्ति में कही हैं वही बात अगर उसके अर्थ में है तो ये बिल्कुल तर्क संगत नहीं है, वो बिल्कुल गलत हो जाएगा, वो उसका आंसर नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर नहीं है। ऑप्शन बी को चेक करते हैं, आसमान छूने की कोशिश करना, तो ये भी नहीं होगा। क्यों? आसमान से तारे कब तोड़ेंगे, जब हम छूने की कोशिश करेंगे, तो ये भी लगभग समान बात है, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। अब ऑप्शन नंबर सी चेक करते हैं, असंभव काम करना, ये हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, असंभव काम करना। बोलते हैं ना लड़के ने आसमान से तारे तोड़ने के बराबर काम किया है, यानी किसी भी जैसे यूपीएससी की जो परीक्षा है वो कितनी कठिन होती है, अगर उसको हम पास कर लेते हैं, उत्तीर्ण कर लेते हैं, तो ये आसमान से तारे तोड़ने के बराबर ही काम है, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कब्र में पैर लटकना मुहावरे का सही अर्थ है। आपको ये देखना है कब्र में पैर लटकने का जो सही अर्थ है वो क्या है। तो ऑप्शन नंबर ए चेक करते हैं, मृत्यु के समीप होना, या ऑप्शन नंबर बी मृत्यु से कोसों दूर रहना, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि कब्र में पैर लटकना का मतलब यही है कि कहीं ना कहीं मृत्यु के हम समीप ही हैं। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। कब्र के पास बैठना ये भी नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, ये भी नहीं। तो हमारा राइट आंसर क्या है? Option number A. अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन है हमारा, किताब का कीड़ा होना का उपयुक्त अर्थ है, यानी ये मुहावरा दिया गया है किताब का कीड़ा होना, तो इसका सही अर्थ क्या होगा? तो आप देखेंगे किताब का कीड़ा हम किसको बोलते हैं? जो ज्यादा पढ़ाई करता हो, ठीक है। किताब का कीड़ा जैसे गांव में बोलते हैं, या आप देखते होंगे जैसे जो व्यक्ति ज्यादा पढ़ता है या जो विद्यार्थी ज्यादा पढ़ाई करता है तो उसको बोलते हैं कि ये तो किताब का कीड़ा है, यानी ज्यादा पढ़ने वाला है। तो अब ऑप्शन चेक करके देखते हैं कि इसमें कौन सा हमारा इसका आंसर होगा। ऑप्शन ए को चेक करेंगे, बहुमूल्य वस्तु को नष्ट करने वाला, तो किताब का कीड़ा और बहुमूल्य वस्तु को नष्ट करने वाला, इसका तो कोई बिल्कुल मेल ही नहीं है, तो ये ऑप्शन होगा नहीं, ठीक है। अनुपयुक्त जगह रहने वाला, अनुपयुक्त जगह वाली कोई बात नहीं करी गई है, तो ये भी इसका ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। बहुत अधिक पढ़ने वाला, तो ये हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बहुत अधिक पढ़ने वाला, ये राइट आंसर हो जाएगा। ज्ञान का दुश्मन, ये बिल्कुल इसके अलग ही अर्थ प्रकट कर रहा है, तो ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन क्या कह रहा है वो देखते हैं। कभी नाव पर गाड़ी, कभी गाड़ी पर नाव, यानी इसका मतलब यह है कभी नाव पर गाड़ी या कभी गाड़ी पर नाव। अब इसका जो अर्थ है वो क्या है वो हमें देखना है, ठीक है। इस मुहावरे का अर्थ हमें देखना है क्या है। अब हम देखते हैं ऑप्शन नंबर चेक कर करके, ऑप्शन नंबर ए को चेक करते हैं, गाड़ी अलग चल रही है और नाव अलग, तो ये तो बिल्कुल जो बात मुहावरे में करी गई है वही अर्थ में करी जा रही है, तो ये तो इसका आंसर होगा नहीं। मैंने आपको बताया कि जो बात मुहावरे या लोकोक्ति में है वही अगर उसके अर्थ में है तो वो तो आंसर उसका बिल्कुल ही नहीं होगा, ठीक है। अब ऑप्शन नंबर बी चेक करते हैं, कभी छोटा महत्वपूर्ण हो जाता है कभी बड़ा, तो इसमें छोटे और बड़े की महत्वपूर्ण की तो बात करी नहीं गई है। ऑप्शन नंबर सी देखते हैं, जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, ठीक है, जल और स्थल हर जगह हैं, ये भी कोई तर्कसंगत बात नहीं है। तो हमारा जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है, जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। बोलते हैं ना कि कभी नाव पर गाड़ी, कभी गाड़ी नाव पर, तो इसका मतलब ये हो गया कि जीवन में कभी उतार चढ़ाव भी होते हैं, कभी दुख भी होता है, कभी सुख भी होता है। जैसे आप विद्यार्थी जीवन में तो कभी जो तुम्हारा समय है वो तुम्हारे अनुकूल भी होता होगा, कभी जो तुम्हारा समय है वो तुम्हारे प्रतिकूल प्रतिकूल भी होता होगा, यानी तुम्हारे मन से तुम्हारे हिसाब से पढ़ाई नहीं हो पाती होगी, कभी कभी बहुत अच्छी पढ़ाई होती होगी, ठीक है। तो यही चीज है इस मुहावरे में। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन।
काफूर होना, काफूर होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो अब काफूर होना का मतलब देखते हैं, अब इसमें जो अर्थ है वो क्या है, बड़ा काम करना। तो काफूर होना का मतलब बड़ा काम करना नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ये नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी गद्दार होना, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी भाग जाना, यस ये हमारा right answer option number C हो जाएगा, भाग जाना। बोलते हैं ना जैसे कहीं युद्ध हो रहा हो कि <clears throat> जो विपक्ष वाला जो हमसे युद्ध कर रहा है वो दूसरा जो विपक्षी पार्टी होती है अगर वो डर कर भाग जाए तो बोलते हैं ना काफूर हो गए। काफूर होना का मतलब होता है भाग जाना, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। कलंकित होना ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। अब हम देखते हैं हमारा अंतिम क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन नंबर 10, जो कि इस सीरीज का नाम है टॉप 10 सीरीज। इस टॉप 10 सीरीज के अंतर्गत में SSC GD की जितनी भी परीक्षाएं हुई हैं पूर्व में 2013 से लेके अब तक, जो बार-बार क्वेश्चंस रिपीट होते हैं उन्हीं को मैं कलेक्ट करके आपके सामने पेश कर रहा हूं। तो इससे आप समझेंगे कि क्वेश्चन किस तरीके के आते हैं, तो आपको याद करने में या उसको समझने में दिक्कत न हो, इसलिए ये हमारी टॉप 10 सीरीज चल रही है। तो उसका ये अंतिम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 10वां क्या कहता है, कान काटना मुहावरे का अर्थ है। कान काटना का मतलब क्या है, ठीक है। अब हम ऑप्शन चेक करते हैं। कटखना होना, तो ये तो बिल्कुल सेम बात कह दी जो यहाँ पे मुहावरे में की गई है तो वही यहाँ पे की गई है, तो ये तो बिल्कुल आंसर नहीं होगा। चतुर होना, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, चतुर होना, ऑप्शन नंबर बी। बोलते हैं ना जैसे कोई व्यक्ति चतुर है या कोई छोटा व्यक्ति बड़ों की बातों में अगर ज्यादा भाग लेता है तो बोलते हैं ना कि अब तो ये इतना बड़ा हो गया है कि ये अब तो बड़े लोगों के कान काटने लग रहा है। कान काटने का मतलब हो गया चतुर होना, ठीक है। और मूर्ख होना ये तो बिल्कुल नहीं होगा, विनम्र होना ये भी नहीं होगा। तो इस तरीके से हमारी जो टॉप 10 सीरीज है ये समाप्त होती है आज की। अब इससे अगला जो हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा वाक्यांश के लिए एक शब्द। इसमें कुल आपको 7 वीडियो मिलेंगी, इसमें से ये छठवीं वीडियो है। और इससे पहले मैं आपके लिए विलोम शब्द, तत्सम तद्भव, वर्तनी शुद्धि और वाक्य शुद्धि और मैं, अ, विलोम शब्द की वीडियो लेके आ चुका हूं। और ये हमारी पर्यायवाची शब्द की भी हो चुकी है आपके लिए। और ये हमारी थी आज मुहावरे एवं लोकोक्तियों पर। इसके बाद आपको एक वीडियो और मिलेगी, फिर उसके बाद हमारी जो टॉप 10 सीरीज है ये हो जाएगी समाप्त। फिर हम आपके लिए लेके आएंगे टॉप 50 सीरीज, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं क्या है। अगर आपको ये वीडियो हमारी पसंद आ रही हो, ये हमारा काम अच्छा लग रहा हो, तो आप हमारे जो वीडियोस हैं उनको आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। अगर कुछ सुझाव देना है आपको तो कमेंट भी कर सकते हैं। अगर ये सारी चीजें आपको हमारी अच्छी लग रही हैं तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़कर पढ़ाई भी कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। क्लास को देखने के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत thank you.